सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। बेटा सबसे पहले तो आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। और इस वीडियो में हम लोग कोटा यूनिवर्सिटी के BA Part 2nd के Public Administration के फर्स्ट पेपर के ऊपर डिस्कस करने वाले हैं, खासतौर पे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और बहुत तेज़ी से इस वीडियो को बनाऊंगा, मुश्किल से सात आठ मिनट का वीडियो होगा। और क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं प्राइवेट और रेगुलर सभी बच्चों के लिए। और पब्लिक एड में मैंने पिछले वीडियो में भी जो आप लोग फर्स्ट ईयर के वीडियोज़, हालांकि आपके काम के नहीं है लेकिन आप लोग देख लेना एक बार। ये आप लोग के लिए रणनीतिक हिस्सा यह ये है इसमें कि एक तो वन वीक नहीं पढ़नी है, मैं बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ, यदि वन वीक सीरीज पढ़ के आप लोग एग्जाम देने जाओगे तो आपको ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं और आप लोग वही पैंतीस चालीस पचास परसेंट पे निपट जाओगे। या तो बुक पढ़े या यदि फिर बुक भी नहीं पढ़ पा रहे हो तो कम से कम पासबुक तो पढ़ ही ले। मैं तो बुक की ही रिकमेंड करूँगा। और एडमिनिस्ट्रेटिव जो इंस्टीट्यूशन इन इंडिया है, ये बहुत अच्छा पेपर एक अपने आप में है, जो निश्चित तौर पर जो है आप लोगों को हेल्प करता है अपनी जीके इम्प्रूव करने का। सारे कंपटीशंस में तीन सेक्शन होते हैं। ए सेक्शन में आप लोग देख पा रहे हो कि एक एक नंबर वाले क्वेश्चन है। मेरा ये मानना है कि लगभग बीस से पच्चीस मिनट में इस वाले सेक्शन को आप एग्जाम में ख़त्म कर दो। दूसरा सेक्शन बी है, आ, मेरा ये मानना है कि लगभग लगभग एक क्वेश्चन को पंद्रह से अट्ठारह मिनट आप लोग इसमें दीजिए, इससे ज़्यादा आपको नहीं देने हैं। पंद्रह मिनट दे दीजिए तो पचहत्तर के आसपास हो जाएंगे। इसके बाद लगभग चालीस मिनट आप इस क्वेश्चन, इस सेगमेंट को दीजिए। तो ये एक बहुत सिंपल सा फंडा है कि टाइम मैनेजमेंट आप लोग बहुत अच्छे से करें और हर पेपर में करें। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की बारी आए। देखो सी सेक्शन में आप लोग देख पा रहे हो कि चालीस नंबर का आता है। और वर्ड लिमिट की बात करें तो जो छोटे क्वेश्चन हैं वो ट्वेंटी वर्ड के हैं, इसमें आप दो से ढाई पेज भरें, इसमें आप लोग पाँच से छः पेज का आइडिया लेकर के चले। कम से कम दो यूनिट आप लोग इतनी अच्छी पढ़ लें कि जिसमें से आपको बीस बीस नंबर वाले दो क्वेश्चन मिल जाएं। अब एक चीज़ और मैं इसी वाले सेगमेंट में से आप लोगों के साथ चर्चा जो करना चाहूँगा वो ये है कि ये बहुत सिंपल पेपर है, इसमें आपको वन वीक सीरीज़ की आवश्यकता नहीं है। इसमें आपको लिख करके याद करने की ज़रूरत है, याद करने की ज़रूरत है, जिससे कि पॉइंट्स आपको याद रहे और आपके अच्छे रंग आए। अब जैसे मैं आपको बताऊं कि अब इसमें से कोई गैस पेपर की बात करें तो अब गैस पेपर कैसे, क्योंकि अब इस यूनिट में से कम से कम तीन क्वेश्चन आने हैं। तीन क्वेश्चन कौन कौन से आने हैं, एक तो बीस नंबर का आएगा, दो दस दस के आएंगे, ठीक है, जिनमें से एक आपको करना है। तो अब टॉपिक ही चार है, एक तो इलेक्शन कमीशन है, तो एक तो क्वेश्चन ये बन गया, कि भारत में निर्वाचन आयोग, उसका संगठन और उसके कार्य। दूसरा question central board of welfare board है, रेलवे बोर्ड है, ह्यूमन राइट कमीशन है। अब चार क्वेश्चन है, चार टॉपिक हैं और तीन क्वेश्चन आएँगे तो कोई भी एक क्वेश्चन आपका नहीं आएगा, बाकी तो आएगा ही आएगा। तो मेरा ये मानना है यहाँ पर कि एक तो आप निर्वाचन आयोग पूरा कर लें, पूरा करने का मतलब है उसके संगठन और कार्य को। इसके बाद नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन यानी मानवाधिकार आयोग को, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का संगठन और उसके मेंबर्स कैसे नियुक्त किए जाते हैं। एक आप लोग जो है सेंट्रल सोशल वेलफेयर बोर्ड को कर लें, समाज कल्याण विभाग केंद्र का, और ये यूनिट कंप्लीट, ठीक है। बहुत सिंपल यूनिट है, उल्टा चल रहा हूँ मैं इस वाले में। यूनिट फोर की हम लोग बात करें, one of the best unit, इसका रीज़न ये है कि ये मुझे मेरा फेवरेट टॉपिक है। इकोनॉमिक्स के भी क्वेश्चन हैं इसमें। देखिए, एक तो फाइनेंस कमीशन यानी वित्त आयोग, अब वित्त आयोग दो सौ बयासी आर्टिकल में है और वो सारी चीज़ें हैं। इसके बाद नीति आयोग ऑफ इंडिया है, फिर नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल है, हालाँकि एनडीसी फ़िलहाल नहीं है, एग्जिस्ट नहीं करती है। अब ये देखो कितनी छोटी सी यूनिट है, एक प्रकार से देखा जाओ तो वित्त आयोग का छोटा क्वेश्चन बनता है, नीति आयोग का बनता है, फिर एनडीसी का भी दस नंबर का बनता है, यूजीसी का भी दस नंबर का बनता है और यूपीएससी का भी दस नंबर का बनता है। तो ये यूनिट, इसमें से बीस नंबर का क्वेश्चन शायद नहीं आएगा, लेकिन फिर भी आप लोग इन सारे संगठनों को पढ़ के जाएँ क्योंकि ये जीके के हिसाब से इंपॉर्टेंट है और बहुत अच्छे से रीड करें, लिख करके याद करें। यूपीएससी, उसका ऑर्गेनाइजेशन, उसके कार्य, उसके मेंबर्स, इसी प्रकार से नीति आयोग, इसी प्रकार से यूजीसी, तो इनकी स्थापना कब हुई, कैसे हुई, कौन सा संवैधानिक है, कौन सा गैर संवैधानिक है, ये सारी चीज़ें इस वाली यूनिट में पढ़ने की। तो दो यूनिट ये तो मेरे हिसाब में आप लोग पूरी पढ़ें, बहुत अच्छी यूनिट है। अब हम यहाँ से गैस पेपर की बात करेंगे, डेमोक्रेसी एंड एडमिनिस्ट्रेशन, लोकतंत्र और प्रशासन। तो एक तो ये क्वेश्चन बनेगा आपका, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन बनेगा, फीचर्स ऑफ डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन यानी लोक लोकतांत्रिक जो प्रशासन होता है, ये क्वेश्चन काफ़ी बढ़िया बनेगा यहाँ पर कि फीचर्स ऑफ डेमोक्रेटिक एडमिनिस्ट्रेशन, यहाँ पर लोकतांत्रिक जो प्रशासन होता है इसकी विशेषताएं, एक तो ये है, एक role of bureaucracy in democratic country, तो दो क्वेश्चन हो गए, ठीक है। और, और एक पॉलिटिकल पार्टी और, और जो प्रेशर ग्रुप होते हैं, दबाव समूह का राजनीतिक दलों से क्या संबंध होता है। मेरे सामने प्रेशर ग्रुप को बहुत अच्छे से पढ़ें क्योंकि दबाव समूह आज की डेट में काफ़ी फेमस टॉपिक चल रहा है प्रेशर ग्रुप का, ठीक है ना। यदि ऑर्गेनाइजेशन की हम लोग बात करें तो देखो तीन जो तत्व हैं, तीन घटक हैं, वो होते ही हैं, आप सबको पता ही है।
कि सरकार के तीन अंग होते हैं एक प्रकार से, न्यायपालिका है, फिर कार्यपालिका है और फिर सॉरी पहले व्यवस्था विधायिका है, फिर कार्यपालिका है और फिर न्यायपालिका है। ठीक है, तो अब इसमें आपको करना क्या है, देखिए तीन क्वेश्चन है, यहाँ भी तीन क्वेश्चन आने हैं। तो एक तो मैं आपसे ये कह दूँ कि आप तीनों ही पढ़ लें, क्योंकि इसमें से बीस नंबर का क्वेश्चन जरूर आएगा इस वाले यूनिट से। तो मेरा ये मानना है कि एक तो आप लोग पूछें कि विधायिका वास्तव में क्या है और इसकी भूमिका वर्तमान समय में क्यों कम हुई है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। हालाँकि मेरा ये मानना है कि कोई उतनी कम नहीं हुई। एक चीज़ ये ज़रूर है कि एक तो जुडिशियल एक्टिविज्म यानी न्यायिक सक्रियता के कारण कई बार कोर्ट का इंटरवेंस होता है, इस वजह से ये कम हुई है। लेकिन एक तो क्वेश्चन यहाँ पर आप लोग ये देख लें कि विधायिका क्या है, उसके कार्य क्या हैं, और इसी प्रकार से कार्यपालिका और उसके कार्य, और न्यायपालिका उसके कार्य है। ठीक है, अब यहाँ पर एक जो क्वेश्चन बनता है ना वो है न्यायिक पुनरावलोकन को समझाइए, न्यायिक पुनरावलोकन जुडिशियल रिव्यू को। तो ये क्वेश्चन यहाँ से ये बनता है। एक यदि ऊपर आप जाओगे ना तो वेलफेयर स्टेट और एडमिनिस्ट्रेटिव स्टेट में क्या अंतर है, ये दस नंबर में क्वेश्चन आता है। और कॉन्सेप्ट ऑफ लेजिस्फेयर स्टेट क्या होता है, अब लेजिस्फेयर स्टेट को मैं बहुत डिटेल से समझाऊंगा क्योंकि ये भी इकोनॉमिक्स का टॉपिक है और इसके ऊपर एक वीडियो अलग से बनाया जाएगा, सरदार पटेल इंस्टीट्यूट कोटा के ऊपर मिल जाएगा आपको। तो ये पेपर फर्स्ट था पब्लिक एड का, और मेरे सामने ज़्यादातर बच्चों के समझ में आ गया होगा। कोई भी चीज़ समझ में नहीं आई हो तो आप लोग मैसेज में डाल देना, मैं कोशिश करूँगा उसको एक्सप्लेन करने की अगले वीडियोज़ में। और आप लोग बुक पढ़ें, ये मैं बार बार में रिपीट कर रहा हूँ। कहीं भी आपको अब जैसे इसकी बुक्स रिकमेंडेशन की बुक शायद हिंदी की दी नहीं इन्होंने, अंग्रेजी के साथ ही संलग्न कर दी। तो सुरेंद्र कटारिया जी की बुक जो है बढ़िया आती है, इसमें भी आप लोग पढ़ सकते हैं। रेफरेंस बुक की यदि हम लोग बात करें तो इनमें से कोई भी बुक आप लोग एक ले लीजिए, लेकिन हिंदी मीडियम की किताबें शायद कम इन्होंने मेंशन की है, ये थोड़ा सा एक संकट है, तो वो आप लोग अपने हिसाब से देख लेना। बाकी मेरा यही मानना है कि आप लोग बुक्स ज़रूर पढ़ें इसमें भी। Thank you so much.